नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं All In One Hindi Highlight YouTube चैनल दोस्तों आज हम आपके लिए EDS का एक और नया प्रोजेक्ट लेकर आए हैं दोस्तों जो है ऑनलाइन बिधी सांग प्रोजेक्ट और गानी के बोल हैं दिल का आलम मैं क्या बताऊं तुझे तो आज का प्रोजेक्ट कैसे बनाया गया है उसका डिजान कैसा है यह जानने के लिए चलते हैं अपने कम्प्यूटर के स्कीन पर तो आएए स्टार्ट करते हैं फाइनली दोस्तों हम आगे हैं अपने कम्प्यूटर के स्कीन पर और यह वो रार फाइल है दोस्तों ये HBM के नाम से और R फाइल है इसको डाउनलोड करने के लिए आज आप लोगों को 26 MB डाटा खर्ज करना पड़ेगा ये प्रोजक्ट एकदम cut to cut edit किया हुआ है तो इसमें ज़्यादा कुछ डाटा काउप योग नहीं किया गया है इसलिए इसका साइट छोटा है और आप लोग इसको डाउनलोड करने के लिए वीडियो देखेगे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक डाउनलोड लिंक मिल जाएगा जिस पर आप लोग सिंगल क्लिक में इसको डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों प्रोजक्ट डाउनलोड करने के बाद आपको यह ऐसा RAR file प्राप्त होगा जिसके उपर दोस्तों हमने पासवर्ड लगाया हूआ है तो उस RAR file को अंजिब करने के लिए पासवर्ड आपको वीडियो में मिल जाएगा आप लोग वीडियो को पूरा देखें वीडियो में पासवर्ड आपको दो-दो पार्ट में सुरी दोस्तों दो-दो अंक करके और तीन पार्ट में मिल जाएगा तो सबसे पहले हम इसको अंजिब कर लेते हैं अंजिब करने के बाद आप लोगों को दिखा दे रहे हैं कि प्रोजेक्ट कैसा है तो हम यहाँ पर इसको सिंपली एक्सटेक्ट हैर करेंगे और हमने इसके उपर जो पासवर्ड लगाया हुआ है हम वो पासवर्ड इंटर कर लेते हैं हमने पासवर्ड इंटर कर लिया है और हमारा रार फाइल फाइनली एक्सटेक्ट हो चुका है अंजिप होने के बाद हमको उसी नाम से एक नया फोल्डर मिला है जिसमें प्रोजेक्ट फाइल और डाटा दोनों आपको मिल जाएगा उसके बाद हम अपना EDS ओपन करके और EDS में लोड करके वो प्रोजेक्ट आप लोग को दिखा दे रहे हैं कि कैसे डिजाइन किया गया है EDS हमारा ओपन हो चुका है जैसा कि दोस्तों EDS के रिसेंट में हमारा वो प्रोजेक्ट सो कर रहा है क्योंकि हमने उसके उपर अभी थोड़ी दिर पहले काम करके खतम किया है उसको कंप्लीट किया है तो हम यहाँ से आपको वही रिसेंट में ओपन नहीं करेंगे हम यहाँ से ओपन प्रोजेक्ट करते हैं और हमने उसको डाउनलोड करके desktop पर अंजिब करके रखा हुआ है तो उसी folder को select करेंगे और folder में उस project को जो आज हमने आपको दिया है HBM के नाम से उस पर आप लोग click करके और यहाँ पर simply open प्रेस करेंगे तो EDS में आसानी से open हो जाएगा हमारा project EDS में finally load हो चुका है और यह project है दोस्तों आज आप लोगों को जो मिलने वाला है इसको प्ले करके देखने से पहले दोस्तों सबसे पहले हम इस पर वीडियो लगाएंगे जिसके लिए बिन में एक नया folder क्रेट करके और कुछ वीडियो इंपोर्ट कर लेते हैं जो हमें इसके उपर लगाना है आप अपने हिसाब से लगाना हम कोई भी वीडियो इस पर इंपोर्ट कर ले रहे हैं लगाने के लिए वीडियो हमारा इंपोर्ट हो चुका है उसके बाद वीडियो लगाने के लिए replace footage वाली click के उपर आपको double click कर देना है एक नया sequence आपके सामने आ जाएगा उसके बाद आप बिन से अपना वीडियो पकड़ के और यहां छोड़ दें दोस्तों जैसा कि आप लोगों को दिख रहा होगा कि यहां audio भी साथ में आ रहा है इससे दोस्तों कोई problem नहीं है लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ऐसा देखने में अच्छा नहीं लग रहा है अगर ऐसा ना हो तो उसके लिए सबसे पहले वीडियो फिर से गलीट कर दें और यहां पर audio का जो यह वाला असेंबल है इसको आप न्यूट कर दें उसके बाद वीडियो लाएंगे तो audio साथ में नहीं आएगा और हम अब final sequence पे आएंगे हमारा editing यहां हो चुका है दोस्तों इस पर अभी कुछ clip offline सो कर रही हैं जिनको हमें link करना है link करने के लिए दोस्तों 11 offline clips सो कर रही हैं इस पर आप double click करें उसके बाद एक नया window आपके सामने आ जाएगा जिस पर किसी एक clip के उपर click करके और control ये press कर देना है आपको जैसे ही आप control ये press करेंगे यहाँ पर सारी clip select हो जाएगी उसके बाद आपको दिख रहे arrow के उपर left click करके और link select folder कर देना है उसके बाद जहां कहीं भी आपने footage काटके रखेंगे हों पच्ची सेकंड के H264 में full HD के resolution में काटके रखेंगे पच्ची सेकंड के footage तो उस पर आप जब इस folder को select करेंगे तो ये automatic restore हो जाएगा जैसा कि हमने इसमें काटके रखा हुआ है तो हम वही folder select कर रहे हैं और यहां से open करेंगे तो ये आराम से हमारा link हो जाएगा जैसा कि दोस्तों हमारा link हो चुका है हमने footage काटके रखे हुए थे अब हम आपको चेक करवा रहे हैं play करके दोस्तों हम audio को mute करके आप लोगों को project दिखा दे रहे हैं क्योंकि पूरा audio सुनाएंगे तो copyright की problem हो सकती है दोस्तों एक दम cut to cut color correction के साथ दोस्तों इस project को हमने create किया है अगर project आप लोगों को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe जरूर करें दोस्तों हम प्रोजेक्ट आप लोगों को भागा भागा कर दिखा दे रहे हैं क्योंकि दोस्तों प्ले करके एक तरफ से चेक कराएंगे तो वीडियो काफी ज्यादा लंबी हो जाएगी क्योंकि ये project लगब पांच मिनट के आस्वास का है दोस्तों तो ये प्रोजेक्ट हम आपको प्रोजेक्ट फटा-फट बगा के दिखा दे रहे हैं कि फुली कट टू-कट एडिट किया हुआ है दोस्तों और विट के साथ इस पर बॉई-गर्ल कफल और एफेक्ट लगे हुए हैं दोस्तों तो यहां तक था दोस्तों आज का ये project आज का ये project कैसा लगा ये comment box में जरूर बताएं दोस्तों अगर कोई दिक्कत आती है तो वो भी comment करें तो फिलाल आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे एक नए project में नए दिन दोस्तों तब तक के लिए जैहिंद